studyiq IAS, अब तैयारी हुई affordable. Japan versus China, timeline of military history. Welcome to studyiq। मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, आज हम साउथ चाइना सी और ईस्ट चाइना सी में मौजूद आइलैंड्स पर China के साथ कई देशों के डिस्प्यूट्स के बारे में सुनते रहते हैं। ऐसा ही एक देश Japan भी है। China और Japan ईस्ट चाइना सी में मौजूद अनइनहैबिटेड सेंकाकू आइलैंड्स पर अपने क्लेम को लेकर कॉन्फ्लिक्ट में रहते हैं। दोनों अलग-अलग नाम से इस आइलैंड को अपना बताते हैं। Japan इनको सेंकाकू कहता है, वहीं China इन्हें डायोयू नाम देता है। खैर, ये तो इनके रीसेंट डिस्प्यूट्स का केवल एक पहलू है, लेकिन अब आपको बता दें, ये दो ईस्ट एशियन नेबर्स आपस में कई हजार सालों का इतिहास शेयर करते हैं। स्ट्रेट ऑफ कोरिया और ईस्ट चाइना सी के द्वारा सेपरेटेड ये दो कंट्रीज कई सदियों से दो सिबलिंग्स के जैसे रिलेशंस शेयर करती आई हैं। इतिहास में एक लंबे समय तक दोनों ने एक दूसरे के कल्चर, एडमिनिस्ट्रेशन और सिविलाइजेशन को इन्फ्लुएंस किया। इसके साथ ही दोनों के बीच मिलिट्री conflicts का एक लंबा दौर रहा है। तो आखिर क्या है कहानी इन दोनों देशों के डिस्प्यूटेड रिलेशंस की? इनके बीच कब, क्यों और किस तरह की तकरार देखी गई? आज के वीडियो में हम आपको इतिहास के इन्हीं पन्नों से रूबरू कराएँगे। तो आइए शुरू करते हैं इस इंटरेस्टिंग डिस्कशन को। Traces ऑफ फर्स्ट वॉर। दोस्तों, China की अलग-अलग डिनेस्टीज के साथ जापानीज एम्परर्स ने मिक्स्ड रिलेशंस शेयर किए। चाइनीज हिस्टोरिक टेक्स्ट में Japan का सबसे पहला mention book of later Han में ईयर 57 में देखने को मिलता है, जिसमें यह लिखा गया है कि China की हान डिनेस्टी के किंग ने Japan को एक गोल्डन सील दी थी। इस सील को एटीन्थ सेंचुरी में नॉर्दर्न क्यूशू में डिस्कवर किया गया। ओल्डर और लार्जर चाइनीज सिविलाइजेशन ने अपने यंगर ब्रदर Japan को कई सदियों तक इन्फ्लुएंस भी किया और इंटिमिडेट भी। उसी तरह Japan ने भी China के राइटिंग सिस्टम, इसकी architecture, cuisine, culture, literature, religion, philosophy और लॉ को इन्फ्लुएंस किया। इसके साथ ही Japan और China के बीच मरीन ट्रेड भी देखने को मिला। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि दोनों के बीच संबंध मधुर ही रहे। उदाहरण के लिए 663 एडी में China और Japan के बीच बैटल ऑफ बैकांग लड़ा गया। यहां एक तरफ China का तांग किंगडम और कोरिया के सिला किंगडम था, जबकि दूसरी ओर कोरिया के बाइकी किंगडम और Japan का यामाटो किंगडम था। उस समय कोरिया पेनिनसुला थ्री किंगडम्स के द्वारा रूल किया जा रहा था। ये थ्री किंगडम्स थे गोग्यूरियो, बाइकजे और सिला। ये China और Japan का सबसे पहला रिकॉर्डेड कॉन्फ्लिक्ट था। सिला China की तांग डिनेस्टी के साथ मिलकर इस पूरे कोरियन पेनिनसुला को रूल करना चाहता था। सिला गोग्यूरियो को डिफीट करना चाहता था और गोग्यूरियो बागजे का एलाय था और जापानीज किंगडम यामाटो इस वॉर में बैकजे को सपोर्ट कर रहा था।
इसमें उन्होंने बैकजे की मदद के लिए 30,000 ट्रूप्स और अपने सबसे स्ट्रॉन्ग मिलिट्री जनरल आबेनो हिराफू को भेजा था। लेकिन इस वॉर में सिला तांग फ्लीट के द्वारा Japan और बैकजे की बहुत बुरी हार हुई। उसी साल बैकजे किंगडम भी कोलैप्स कर गया। 668 तक सिला और तांग की अलायंस ने मिलकर गोगुरियो को भी कैप्चर कर लिया। सिला किंगडम ने कोरियन पेनिनसुला को यूनाइट किया, वहाँ से तांग China को एक्सपेल किया और मॉडर्न डे कोरियन पेनिनसुला की फाउंडेशंस एस्टैब्लिश की। अब क्योंकि कोरियन पेनिनसुला पर सिला किंगडम का राज था, ऐसे में Japan का मेनलैंड एशिया के साथ एक्सेस ब्लॉक हो गया। इस दौरान जापानीज अपने यहाँ फोर्टिफिकेशंस करते रहे। इस वॉर के खत्म होते ही तांग ने Japan के साथ कॉर्डियल रिलेशंस एस्टैब्लिश किए। Japan ने इस बीच China में अपनी न्यूमरस इंपीरियल एम्बेसीज एस्टैब्लिश की, क्योंकि Japan China की सोफिस्टिकेटेड सिविलाइजेशन से काफी इंस्पायर था। इस दौरान Japan ने China से कल्चरल, सोशल और साइंटिफिक डोमेन्स में क्रूशियल लर्निंग्स हासिल की। यहाँ पर यह गौर करना जरूरी है कि Japan ने चाइनीज इंस्टीट्यूशंस और प्रैक्टिसेस को एज it is बोरो नहीं किया, बल्कि उन्होंने केवल उन नॉर्म्स को सीखने की कोशिश की जो उनकी खुद की सोसाइटी के लिए सूटेबल थे। खैर 1900 एडी में China की ग्रेट तंग डिनेस्टी कोलैप्स कर गई और इसके बाद China में अलग अलग कंपीटिंग ग्रुप्स उभरने लगे। इस डिसयूनिटी के बीच बढ़ती लॉलेसनेस के दौरान Japan और China के डिप्लोमेटिक मिशंस भी कुछ सफर करने लगे। Japan के रूलर्स का मानना था कि अब बाहर से कोई थ्रेट नहीं है, तो इसीलिए उनको China के साथ स्ट्रॉन्ग रिलेशंस की भी जरूरत नहीं है। इसके बाद थर्टींथ सेंचुरी में मंगोल्स ने China पर अटैक किया और China के बाद उनकी नजर Japan पर पड़ी, लेकिन Japan ने माइटी कुबलाई खान के एम्पायर का सबॉर्डिनेट बनने से इनकार कर दिया। इसके बाद उन्होंने Japan को कैप्चर करने के लिए एक मैसिव फोर्स असेंबल की। पहले 2074 और फिर 2081 एडी में उन्होंने Japan पर अटैक करने की कोशिश की, लेकिन दोनों बार मंगोल फ्लीट्स को भयानक टाइफून्स का सामना करना पड़ा और इस तरह Japan मंगोल्स के इन्वेजन से बच गया। Japan में इनको डिवाइन विंड्स या कामिकाजी का नाम दिया गया। जापानीज लोगों का मानना था कि ये विंड्स गॉड ने Japan को इस ग्रेटेस्ट डेंजर से बचाने के लिए भेजी हैं। अब Japan अपनी इंडिपेंडेंट और यूनिक कल्चरल डेस्टिनी को परस्यू करने के लिए एकदम तैयार था। वो कैसे, आइए देखते हैं। Foundations of imperialism in Japan. दोस्तों, Japan पिछली कई सदियों से आइसोलेशन में रह रहा था, लेकिन वो अब भी इस रीजन में China के डोमिनेंस से वाकिफ था। लेकिन इसी बीच सिक्सटींथ सेंचुरी में यहाँ पर वेस्टर्न पावर्स का आगमन शुरू हो गया और एटीन्थ सेंचुरी आते आते वेस्टर्न पावर्स ने एशिया और China के बहुत से हिस्सों को पूरी तरह कॉलोनाइज कर लिया। मिड नाइनटीन्थ सेंचुरी में जब China की किंग डिनेस्टी ने वेस्टर्न इन्वेजन्स के खिलाफ विद्रोह किए तो उनको हर बार शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा। इन रिवोल्ट्स को आज हम 1839 और 1856 के ओपियम wars के रूप में जानते हैं।
China में अपना इन्फ्लुएंस बना लेने के बाद वेस्टर्न एम्पायर्स ने Japan को भी फोर्सफुली ओपन किया और इसकी शुरुआत यूएस ने की। 1853 में यूएस कॉमोडोर विलियम पेरी की four gunboats present day Yokosuka पर पहुँची और पेरी ने ब्लैंक शॉट्स फायर कर जापानीज को डराना चाहा। इसको गनबोट डिप्लोमेसी का नाम भी दिया गया। अब Japan के पास कोई और ऑप्शन नहीं था, या तो वो खुद को मॉडर्नाइज करता और या फिर China की तरह वेस्ट की ह्यूमिलिएशन को सफर करता। यहाँ Japan ने पहले विकल्प को चुना। Japan ने एक आइसोलेशनिस्ट पाथ से एक रिफॉर्मिस्ट पाथ पर चलना शुरू कर दिया और यहीं से Japan में मेजी रेस्टोरेशन की शुरुआत हुई। 1868 में ही मॉडर्न Japan की नींव रखी गई। इसी के साथ ईडो एरा का अंत हुआ और Japan की इंपीरियलिस्ट एरा की शुरुआत हुई। सत्रह साल के मेजी एम्परर ने कई सालों तक चली आ रही मिलिट्री डिक्टेटरशिप यानी शोगनेट के रूल को खत्म करके Japan में वापस मोनार्की को एस्टैब्लिश किया। इसी दौरान Japan की मिलिट्री मॉडर्नाइजेशन का काम शुरू हुआ। वेस्टर्न ऑर्गेनाइजेशनल पैटर्न पर एक स्ट्रॉन्ग मिलिट्री को तैयार किया गया। धीरे धीरे आर्मी और नेवी Japan की सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन बनकर उभरी। इसके साथ इंडस्ट्रियलाइजेशन इस गवर्नमेंट का प्राइमरी गोल बन गया, जिसके चलते स्ट्रेटेजिक इंडस्ट्रीज, ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन सेक्टर पर मुख्य रूप से काम किए गए। तो दोस्तों, कुल मिलाकर अब Japan काफी हद तक एक सेल्फ सफिशिएंट पावर बन चुका था। उसने अपने पॉलिटिकल सिस्टम, इकोनॉमी और मिलिट्री को बेहद स्ट्रांग कर लिया था और यहीं से वो वेस्ट की तरह ही कॉलोनियलिज्म और एक्सपेंशन के पाथ पर भी बढ़ने लगा। इसी के साथ China को लेकर उसका अग्रेशन अब तेजी से बढ़ने लगा। वो कैसे, आइए देखते हैं। एरा ऑफ स्ट्रैंडेड रिलेशंस। दोस्तों, China और Japan के बीच सबसे बड़ा वॉर कोरियन पेनिनसुला को लेकर हुआ। 1874 में Japan ने कोरिया के रिच एग्रीकल्चरल लैंड्स और बाकी नेचुरल रिसोर्सेज को ग्रैब करने के लिए एक स्ट्रैटेजी तैयार की। वो कोरिया के सी लेन्स और ट्रेड को कंट्रोल करना चाहता था। कोरिया उस समय बेहद गरीब और पिछड़ा हुआ राज्य था। किंग अपने यहाँ बढ़ रहे इंस्टेबिलिटी को कंट्रोल में लाने के लिए अक्सर China के राजा की मदद मांगते थे, लेकिन China की प्रेजेंस भी Japan के इरादे कमजोर न कर सकी। और 1880s की शुरुआत में Japan ने अपनी आर्मीज को कोरिया भेजा। कोरिया में China और Japan के बीच ये स्टैंड ऑफ 1894 तक चला, जब Japan ने चाइनीज टेरिटरी को इन्वेड कर साइनो जापानीज वॉर की शुरुआत की। जापानीज सोल्जर्स ने लियाओतुंग पेनिनसुला पर मौजूद पोर्ट आर्थर को कैप्चर कर वहाँ चाइनीज सोल्जर्स का एक बड़े पैमाने पर मैसेकर किया। ये मेजी रेस्टोरेशन का ही नतीजा था कि 1894 से 95 तक चले साइनो जापानीज वॉर में Japan ने न सिर्फ चाइनीज किंग एम्पायर को हराया, बल्कि उसे नॉर्थ ईस्ट China के ताइवान और लियाओदोंग पेनिनसुला को भी हासिल किया। इस वॉर का अंत अप्रैल 1895 में साइन हुए एक हार्श ट्रीटी ट्रीटी ऑफ शिमोनोसेकी के साथ हुआ। इस ट्रीटी के तहत China को कोरिया की इंडिपेंडेंस भी रिकग्नाइज करनी पड़ी। इस बार China किसी माइटी यूरोपियन पावर से नहीं, बल्कि एक समय पर China के ही वसल स्टेट रहे Japan से हारा था और इसलिए ये डिफीट और भी ज्यादा ह्यूमिलिएटिंग थी। इसके बाद Japan ने उसके और ताइवान के बीच मौजूद इंडिपेंडेंट आइलैंड को कैप्चर किया। इस आइलैंड को तब र्यूक्यू आइलैंड और आज ओकिनावा कहा जाता है। Japan यहां भी नहीं रुका। कोरिया में अपनी प्रेजेंस को मजबूत करने के लिए उसने रशिया के साथ भी वॉर किया। 1905 में हुए रूसो जापानीज वॉर में Japan ने रशिया जैसे वास्ट एम्पायर को अकेले हरा दिया। और तो और इस रीजन से रशिया को एलिमिनेट कर उसने कोरियन पेनिनसुला और मंचूरिया पर भी कब्जा कर लिया। उधर China में नेशनलिस्ट्स और कम्युनिस्ट्स के बीच ऑलरेडी एक सिविल वॉर चल रहा था। इसकी वजह से China में अराजकता का माहौल था। वहीं दूसरी तरफ Japan अपना एक्सपेंशन करके खुद को मजबूत करता जा रहा था। World वॉर वन के बाद Japan पूरे एशिया पर अपना कब्जा करना चाहता था। रशिया और China को दो मेजर wars में हराने के बाद जाहिर है कि उसका कॉन्फिडेंस सातवें आसमान पर पहुंच गया था। वहीं 1920s और 30s में वेस्ट में फैशिज्म राइज कर रहा था। इसी बीच Japan ने भी इन एक्सपेंशनिस्ट पावर्स के साथ हाथ मिला लिया। इस समय Japan के कुछ एक्सट्रीम एलिमेंट्स के द्वारा Japan के पीएम का भी असैसिनेशन कर दिया गया और अब पूरे देश पर आर्मी का कंट्रोल एस्टैब्लिश हो गया। अब सबसे पहले Japan की नजर रिसोर्स रिच मंचूरिया पर पड़ी। China में चियांग काई शेक की चाइनीज नेशनलिस्ट पार्टी और माओ जेडोंग की कम्युनिस्ट फोर्सेस के बीच सिविल वॉर चल रहा था और इसी का फायदा उठाते हुए इंपीरियल जापानीज आर्मी ने मंचूरिया को इन्वेड किया और उसकी जगह मंचूकू नाम का एक पपेट स्टेट स्टैब्लिश कर लिया। लीग ऑफ नेशंस द्वारा Japan के इस एक्शन को क्रिटिसाइज किया गया। इसके बाद 1933 में Japan ने लीग ऑफ नेशंस से भी विड्रॉ कर लिया। इसके बाद Japan की हिम्मत और भी ज्यादा बढ़ गई। इसके बाद के सालों में Japan धीरे धीरे China की नॉर्दर्न टेरिटरीज को कैप्चर करने लगा। 1931 से 1937 के बीच China और Japan के बीच बड़े छोटे क्लैशेस चलते रहे, लेकिन 7 जुलाई 1937 को मार्को पोलो ब्रिज पर Japan और चाइनीज फोर्सेस के बीच एक बड़ा क्लैश हुआ, जिसके बाद Japan ने चाइनीज सिटीज पर एक फुल स्केल इन्वेजन लॉन्च किया और यहीं से सेकेंड साइनो जापानीज वॉर की शुरुआत हुई। अगस्त 1937 में Japan ने ताइवान और क्यूशू से China के शंघाई और नानकिंग शहर पर वॉर किया। नानकिंग के इन्वेजन के शुरुआती छह हफ्तों में जापानीज आर्मी के द्वारा बेहद हीनस वॉर क्राइम्स कमिट किए गए। कुछ रिपोर्ट्स में बताया गया है कि इस दौरान जापानीज आर्मी ने यहां 20,000 वुमेन को रेप किया। इसके बाद उनके प्राइवेट पार्ट्स को काटकर उनको मार दिया गया। इतना ही नहीं, इस बीच उन्होंने चाइनीज सिविलियंस के साथ लूटपाट, टॉर्चर्स और खुलेआम शूटिंग की। इसमें लगभग चालीस हजार से तीन लाख चाइनीज सिटीजन्स और सोल्जर्स मौत के घाट उतार दिए गए।
इस हॉरिबल इंसिडेंट को नानकिंग मैसेकर या फिर रेप्स ऑफ नानकिंग के नाम से जाना जाता है। ये मॉडर्न हिस्ट्री के सबसे इनफेमस वॉर क्राइम्स में गिना जाता है और इस इंसिडेंट ने इन दोनों कंट्रीज के रिलेशंस पर सबसे बड़ा स्ट्रेन डाला है। इन इंसिडेंट्स के बाद ये वॉर कुछ समय के लिए एक स्टेलमेट पर रुका रहा, क्योंकि जापानीज फोर्सेस साउथ बीजिंग के अर्बन एरियाज और पोर्ट सिटीज से आगे नहीं बढ़ पाई। वहीं कम्युनिस्ट फोर्सेस ने मंचूरिया और नॉर्थ China में Japan के अगेंस्ट एक गुरिल्ला वॉरफेयर लॉन्च कर दिया। 1939 में World War II भी शुरू हो गया। 1940 और 1941 में US president Franklin D Roosevelt ने भी China को मिलिट्री सप्लाईज खरीदने के लिए लाइन ऑफ क्रेडिट प्रोवाइड किया। अगस्त 1941 में यूएस ने Japan के रिसोर्स एक्सपोर्ट पर ट्रेड एम्बार्गो लगा दिया। China को और भी ज्यादा सपोर्ट किया। इसी कारण Japan ने पर्ल हार्बर पर अटैक किया। दोस्तों, अगर China Japan के आगे 1938 में सरेंडर कर देता तो वर्ल्ड वॉर की ट्रेजेक्ट्री एकदम अलग होती। हमारा आज का इतिहास एकदम अलग होता। खैर, पर्ल हार्बर अटैक के बाद यूएस और यूके ने Japan में इक्विपमेंट, मनी और मिलिट्री एडवाइजर्स का फ्लो और भी ज्यादा बढ़ा दिया। 1945 में पहले यूएसएसआर ने मंचूरिया पर Japan को खदेड़ना शुरू किया और फिर यूएस द्वारा हिरोशिमा और नागासाकी पर एटम बॉम्ब गिराए गए। इसके चलते Japan ने फाइनली सरेंडर कर दिया। सेकेंड साइनो जापानीज वॉर में लगभग 14 से 20 मिलियन लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी और सोवियत यूनियन के बाद World War II में सबसे ज्यादा कैजुअल्टी सफर करने वाला China दूसरा देश बन गया। लगभग 100 मिलियन चाइनीज यानी देश की वन सिक्स्थ पॉपुलेशन अपने खुद के ही देश में रेफ्यूजी बन गई। ये वॉर अपने पीछे एक कॉम्प्लेक्स लेगेसी को छोड़ गया। चाइनीज पॉपुलेशन के मन में एंटी जापानीज फीलिंग्स कभी खत्म नहीं हुई। 1989 के इनफेमस थियानानमेन स्क्वायर मैसेकर के बाद चाइनीज स्कूलिंग में पेट्रियाटिक एजुकेशन एक नॉर्म बनकर उभरने लगी। इसके तहत China की कम्युनिस्ट पार्टी ने अपने इंटेलेक्चुअल यूथ का फोकस डेमोक्रेटिक इंस्पिरेशन से हटाने के लिए Japan के प्रीवियस क्राइम्स की तरफ करने का प्रयास किया। उनका कहना था कि अगर यूथ ने यहां पर डेमोक्रेटिक या नेशनलिस्ट गवर्नमेंट एस्टैब्लिश करने की कोशिश की तो Japan जैसे एनिमीज उन पर फिर से अटैक कर सकते हैं। यानी कम्युनिस्ट पार्टी के ऊपर मंडरा रहे इस थ्रेट को रिमूव करने के लिए चाइनीज गवर्नमेंट ने इस नए फॉरेन टारगेट को एनिमी के रूप में पोर्ट्रे किया। हालांकि Japan पिछले 30 सालों में China के एक मेजर ट्रेडिंग पार्टनर के रूप में उभरा है, लेकिन China में एंटी जापानीज सेंटिमेंट्स लोगों के दिलो दिमाग पर आज भी मौजूद है। अब आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि चाइनीज इस तरह का रिजेंटमेंट वेस्टर्न पावर्स के अगेंस्ट क्यों शो नहीं करते हैं। उदाहरण के तौर पर ओपियम wars के दौरान ब्रिटिशर्स ने भी China के यंग लोगों को ड्रग एडिक्ट बनाया था। इन wars के समय China का इकोनॉमिक और साइकोलॉजिकल लेवल पर बहुत एक्सप्लॉयटेशन किया गया था। तो ऐसे में केवल Japan ही इस क्रिटिसिज्म का शिकार क्यों है? और ये बात Japan के केस में भी लागू होती है। हिरोशिमा और नागासाकी बॉम्बिंग्स में एक वेस्टर्न पावर ने Japan को पूरी तरह डिस्ट्रॉय कर दिया था, लेकिन आज Japan और वेस्ट के बीच बहुत कॉर्डियल रिलेशंस देखने को मिलते हैं। यहां तक कि Japan की इकोनॉमी भी कैपिटलिस्ट प्रिंसिपल्स को स्ट्रांगली फॉलो करती है।
तो आखिर केवल China के साथ ही ऐसा बिहेवियर क्यों देखा जाता है? एक्सपर्ट्स के मुताबिक इसके पीछे रेसिस्ट और एथनिसिटी जैसे बहुत से फैक्टर्स काम करते हैं और कहीं ना कहीं एक नेबर द्वारा किया गया हमला एक दूर के दुश्मन द्वारा किए गए आघात से कहीं ज्यादा दुखदाई और पीड़ा पहुंचाने वाला होता है। studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।